Hey what is up guys this is Tron and I am back with another video and आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नोकिया का एक निया डिवाइस के बारे में जो कि होने वाले नोकिया जेड वान मैक्स एने जो डिवाइस होने वाले बाजेट करे गोरी के अंदर बहुत ज़्यादा प्रीमियम डिवाइस होने वाले तो इस के अंदर देखने को मिलेगा जो नोकिया जेड वान मैक्स होने वाले आपको देखने को मिलेगा 2023 के अंदर जहां पर आपको प्रीमियम लेवल का डिजाइन देखने को मिलेगा जो कि स्नैपडागन का 8-series का प्रोसेसर होने वाला है तो जो नोकिया जेड वान मैक्स होने रिगवाले काफी वैतरीन डिवाइस वाला §23 के अंदार इसका प्रीजिंग तो के आजब पास आजब बात करें था समार्टोन का अगर डिस्प्ले की बात के यह आपको देगने को मिलेगा 7.1 इंच का Super AMOLED पैनल जिसका रिजुलोशन होने वाले 1018-2400 पिक्सल 21.9 का स्पेक रिशियो आपको देगने को मिलेगा 275 PPI का पिक्सल देंसिटी आपको देगने को मिल जाएगा जो कि बहुत ही बैतरीन डिस्प् इन इस स्मार्टफोन आपको दो भेंड में देखने को मिलेगा पहला होने वाले 8GB RAM दूसरा होने वाले 12GB RAM 8GB RAM के उपर आपको देखने को मिलेगा 128GB का इन-बिल स्टोरेज इन-बिल स्टोरेज इन-बिल स्टोरेज विश्वान कर सकतो भाया Microsoft अप्ट वान टीबी तक और इस प्रोसेसर के बारे में तो आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 888 5G का SoC जो कि बहुत ही पाइरफुल प्रोसेसर होने बाला है और इस स्मार्टफोन को बहुत ही मैसिब लिवल का पर्फुमेंस प्रोवाइट कर देगा और इस प्रोसेसर एक 5G प्रोसेसर है जिसके वाद से अगर बात किया है तो यह आपको देखने को मिलेगा Android One प्रोग्राम जिसके उपर आपको कोई भी कास्टोम या देखने को नहीं मिलेगा फ्रेस Android के एक्स्परियंस आप ले सकते हो इस डिवाइस के उपर तो यहां पर जो यूसर एक्स्परियंस होने बाले बहुत ही ज्या सेंसर होने वाले 20 Megapixel का एन 2 Megapixel का आपको डिप सेंसर देंगने को मिल जाएगा Camera फीचर में आपको 4K video recording का सपोर्ट के साथ साथ OIS फीचर भी देंगने को मिल जाएगा यानि कि Optical Image Stabilization भी आपको इस स्मार्टफन में देंगने को मिल जाएगा अगर बात करें तो इसमें आपको देंगने को मिलेगा 32 Megapixel के एक front facing camera जिसका quality भी बहुत ही तगड़ा होने बाद है और front camera में आप 1080px video recording 60fps के साथ भी कर सकते हो अगर बात करें तो यह आपको देंगने को मिलेगा 8000mAh का lithium polymer battery जिसके सब को 30W के एक fast charger box content में देंगने को मिल जाएगा तो यह था अच का वीडियो Nokia Z1 Max के बारे में तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना वाद मूला है कॉमेंट करना वाद मूला है और आपनी इस चनल में पहले हो रहा है तो एका सब्सक्राइम आट के नोटिविकर सब्सक्राइब को दबा दो तो सी यू झाल झाल